हेलो माई यूटूब फैमिली कैसे हो आप सब तो गाइस आज का ब्लॉग काफी छोटा सा ब्लॉग है और काफी इंफॉर्मेटिव है अगर आपके पास भी हिटाची का split AC है और आप जानना चाते हैं कि इसमें जो light है white light और ये yellow light इसके बारे में जानना चाते हैं और आपका AC थोड़ा cooling कम कर रहा है तो गाइस आज हम आपको बताने वाले हैं कि हिटाची के AC में ये जो white light होता है ये indicate करता है कि आपका filter गंदा हो चुका है आप अपने filter को साफ क करके दुबारा लगाईए simple इसका मतलब होता है yellow light का मतलब होता है power on और off जब आपके AC में electric current का switch on करते हैं तो यह yellow light आ जाता है इसका मतलब आपके AC में जो है electric current आ चुका है आप AC को on कर सकते हैं तो guys उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपने filter को clean कर दिया है आपका filter तो गंदा नहीं है फिर भी ये white light आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं simply इसे क्या करना है आपको इसको बंद कर सकते हैं कैसे बंद कर सकते हैं आपके देख स screen पे AC जो है off हो रहा है देख सकते हैं front तो AC आप completely off हो चुका है और उसके बाद हमारा जो इसका AC का button है उससे भी हम कर लेंगे off तो off करते ही दिखें यहां से दोनों light जा चुके हैं ठीक है अब हम क्या करने वाले हैं फिर से इसे on करने वाले हैं on करते ही आप देख सकते हैं हमारा AC एक response दे रहा है कि हाँ electric current आ चुका है और यहां पे फिर से दो light आ चुके हैं एक light white है और एक light yellow है यल्लो का मतलब है कि AC में current आ चुका है और white light को off करने का simple तरीका है आपके remote पे देखिए एक filter का LED filter का जो है यह button है इसको आप जैसे ही click क जा चुका है कि आपको एक क्या कर सकता है कि एक तरह का फिर आप अपने AC को on कर लिजे पावर बटन से तो यह जो white LED है यह आपको precautionary एक command दे रहा है कि आपके LED का filter सायद हो सकता है AC का filter गंदा हो उसे clean कर लो तो guys चलिए मिलते हैं next blog में सोचा कि आपके साथ भी share कर दो जैसे मैं भी परेशान था तो I hope कि आपको यह informative लगा होगा कुछ problem solving वीडियो होगा चलिए guys मिलते हैं next blog में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत